हेलो, आज हम बात करेंगे SBI FASTag के बारे में और ये भी बताएंगे कि SBI का FASTag कैसे बंद करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि FASTag क्या है। FASTag एक इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह प्रणाली है जो आपके राजमार्ग टोल के भुगतान को आसान और सुविधाजनक बनाती है। और SBI का FASTag लेकर आपको ये फ़ायदे और भी ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन अगर आपका SBI FASTag बंद करना है तो आपको कुछ आसान स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको SBI की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। वहां पर आपको एक सेक्शन मिलेगा FASTag सर्विसेज का, उसमें से क्लोजर रिक्वेस्ट विकल्प का चयन करें। इसके बाद आपको अपने FASTag account में लॉगिन करना होगा। अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका पासवर्ड भूल गए हैं तो पासवर्ड भूल गए विकल्प का उपयोग करें। जब आप लॉगिन हो जाएंगे तो आपको अपना FASTag account सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको खाता बंद करें विकल्प पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप सच में अपना अकाउंट बंद करना चाहते हैं। पुष्टिकरण संदेश के बाद आपको अपना कारण चुनना होगा खाता बंद करने के लिए। इसमें आपको विकल्प मिलेंगे जैसे कि डुप्लीकेट खाता, वाहन बेचा गया, फिर किसी और कारण के लिए। अंत में आपको अपना क्लोजर रिक्वेस्ट सबमिट करना होगा। इसके बाद SBI की तरफ से आपको एक पुष्टिकरण संदेश मिलेगा जिसका लिखा होगा कि आपका FASTag खाता सफलतापूर्वक बंद हो गया है। तो ये है SBI का FASTag बंद करने के लिए कुछ आसान कदम। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपके कोई प्रश्न है तो टिप्पणी अनुभाग में पूछ सकते हैं। क्या वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।